इस वीडियो के अंदर में यही बात नहीं करने वाला हूँ कि किस तरीके से ग्लोबल वामिंग को जैसे मुंबई आगे जगे पानी में डूब जाएगा, उसका जैसे क्या होगा, कौन से अडियास डूबने वाले है, यह चीज़ डिसकस नहीं करेंगे, बात हम इस बात पर कर पर दिल करेगी, इन चीज़ों के बारे में हम जानेंगे, करेंटली कई स्टेडीस में ऐसा कहा गया है कि 2100 तक मुंबई पानी में डूब जाएगा, कुछ आटिकल्स के सबसे 2050 में ही डूब जाएगा, कुछ आटिकल्स में तो 2030 भी लिखा गया था कुछ सालों पहले, लेक जिसे मुंबई का बैंड रा, साथ मुंबई के कई सारे एरियाज, थाने के कुछ इंटिरियर्ज, नवी मुंबई के अंदर के कुश्टल एरियाज, और mostly वो सारे एरियाज जो मुंबई में आज किसी क्रीक के आट फ्लो में आते है, रिवर जब समंधर्यों मिलती है या र पारे एरियास कई सरी simulations के सबसे नजर आते हैं पानी के अंदर डूबने के लिए वो या तो low-lying एरियास हैं जब मुंबए के reclamation हुआ था साथ आइलेंड से तो ये वैसे भी समंदर के लेवल से नीचे थे या फिर ये ऐसे एरियास थे जहाँ पर development होना ही नीचे था ये तो म मिलता है तो ये बात तो clear हो गई कि मुंबए के अंदर पानी कई एरियास के अंदर permanently गुसने का खत्रा है और अब समझते है कि जब ये होगा तब क्या होने वाला है सबसे पेले ये बात कर लेते हैं कि जादतर मीडिया जब इसके बार में भात करती है तो इस scenario को इस तरीग के अंदर प्रेजेंट किया जाता है लेकिन एक बात हमें समझना जरूरी है कि ये सब जो हो रहा है वो at least 100 years की timeline के साथ में धीरे धीरे हो रहा है और year on year अगर जीज़े बहुत बत्तर ही चलती रही emissions के इसाब से तो कुछ-कुछ centimeters का rise ही हमें हर साल देखने के लिए मिलेगा jobbiously एक काफी slow process है जो लोग ऐसे areas में रहते है वो gradually reality को देखने के लिए समय ले सकते है फिर चाहे वो कोई privately owned property हो, governmental infra हो या फिर कोई businesses और क्योंकि इतना लंबा timeline कई सारे लोगों को मिल रहा है तो उनके बस में समय होगा solutions सोचने के लिए अपने आपको ठीक से settle करने के और accordingly जो है development इन areas के अंदर या तो restrict या modify किया जा सकता है future predictions के हिसाब से जैसे जो rise scenario है वो pass में हैगा उसके हिसाब से in fact अगर कुछ ऐसे areas के बात करें जहाब पर obviously पानी के पास में तो यह पहुच जाएंगे आगे जाकर लेकिन पूरी तरीके से यह useless नहीं बनेंगे उन areas के अंदर वही solutions भी implement किये जा सकते हैं जो आज Mumbai कुछ flood प्रोन areas के अंदर होते हैं कई सारों से जहाबर Mumbai floods आ रही है वह आने वाले सालों के अंदर ऐसे जहों पर भी की जा सकती है जापर सी लेवल राइस का जिसे दिखने के लिए मिलेगी और जैसे मैंने का सौ सालों में यह आराम से हो सकता है और जो बिल्डिंग बचाई जाही नहीं सकती जो 100% जो है पूरी तरीके से समंदर के चपेट में जागी उनको एक दिन में कोई नुकसान ने होने वाला है वो प्राइबिट इडिविज्वल फैमिली बिजनिस वो यह नुकसान धीरे-धीरे कई सालों के टाइम लाइन में सहन करेंगे एक्जांपल अगर मैं आपको दू तो जो ताज होटेल है मुंबई के अंदर यह वन जागे और अगली दिन अपने बंद करने की जरूवत पड़े अब सेकंड बात भी कर लेते हैं कि यह सी लेवल राइस होने को जोड़ देगा ऐसा नहीं होने वाले कि आज ताज होटेल जो है वो फुली फ्लेच तरीके से सब कुछ अपना अपरेट कर रहा है और अगली द लगE जैसे मुम्बई के इकोडि़न पर के असां सरफटने वाला है तो देखो यहाँ पर मैं सिट्र यह कर रहा हूँ कि जो लोगOUT निरबर करते हैं यह इनका नुक्सान to 100% होने वाला है। लेकिन पिछले सेनेरियो की तरह ये भी एक दिन के अंदर होने वाला निक्सान नहीं होगा, ये भी एक ग्राजूल चेंज होगा, लेकिन अधि सेम टाइम जैसे जैसे कोष्ट इंटीरियस की तरफ बढ़ता है, तो कोष्ट लाइन जो है बनने के लिए शुरू होगी, इसके ट्रांस्पोटिशन अक्टिविटीज जो पानी के अपर डिपेंड करती है, इनलाइन तक जाने के लिए, वो बहतर तरीके से उपरेट हो पाएगी, रिली स्टिट के अंदर हमें मेजर चिंजर देखने के लिए मिलेंगे, और जो इतना ज्यादा आप क्या सकती हो, एक जाना है, सिंपल भाषा में, अंदर की सेट में ज्यादा डिप्लेप्मेंट होना शुरू होगा, क्योंकि लोग अंदर की दरफ खिसकना शुरू कर देंगे, दोस्तों, एक ऐसी चीज़ है, जिसको ऑविसली प्रोटेक करना बहुत ज़रूरी है, जितने हो सके उतने मेजर इस चीज़ों के उपर देखते हुए, बन करना ज्यादतर मीडिया के अंदर बताया जाता है, जो कि लॉंग टर्म में प्राक्टिकल नहीं है, और इन फैक्ट ज्यादा एकनॉमिक डिवेस्टेशन वो क्रियेट कर सकता है, बहुत कम टाइम फ्रेम में, और इसलिए एन्व प्रेटे भाषाओं में, जॉनराज में, जो आपके समय को जादा प्रोड़क्टिव बनाएगा, और सबसे इंटरिश्टिंग बात ये है, कि करेंटली कोको एफम जो है, आपको अपने प्रीमियम सब्सेशन के परचेस पर ना सिफ 50% का डिसकाउंट दे रहा है, और तीन म सब्सेशन में देए लिंक पर क्लिक करें, और कुको एफम के प्रीमियम सब्सेशन को सब्स्राइब करते समय, टीचर्स डे सेल का फाइदा उठाना ना बूले, अब आगे ये बात कर लेते हैं, कि ये सारे सिनारियोज होना तैतो है, लेकिन क्या इन चीज़ों को रोका जा सकता है, यहाँ पर फिरस मैं बात करूंगा कई सरी स्टडीज की, कई सरी आर्टिकल्स की, इन फाइक कई वीडियोज की भी, जो इस टॉपिक पर सॉक्यूलेट हो रहे हैं, ना सिर्फ इंडिया के लिए, लेकिन पूरी दुनिया के अलगलग सिटीज और रीजिन के लिए, ज्याते दर ऐसा सिनेरियो दिखाया जाता है, कि जब यह चीज़े होगी, तब लोग जो है, वो हेल्फ प्लेस बैटेंगे, पूरे के पूरे एंड तक जब तक उनके घरों के अंदर पानी ना गुझ जाए, लेकिन हम इनसान जो है, वो टाइम बाइटाइम नेचर को चैल में नजरेंगे, अब जैसे मैंने कहा पहली बात, जो स्टडीज आपको इन टॉपिक्स पर मिलेगी, वो इतनी वेरीड है, कि आपको तीन से चारगुना डिफरेंस नजर आता है, कही पर आदे मीटर का सी लेवल राइस लिखा गया है, कही पर तीन मीटर तक का सी लेवल र मैं फिर से बता देता हूँ, यहाँ बर में यह नहीं कहा रहा हूँ कि सी लेवल राइस नहीं होगी, यह श्रडीज बेकार है, मैं यह कहा रहा हूँ कि यह चीजे जो है, प्रेडिक्शन्स नहीं कर सकती, और लेकिन अगर हम वर्ष के सिनेरियो को भी कंसिडर करें, तो मैं पानी के नीचे हुआ करता था, और अल्मुष्ट एक सेंचुरी से यह सकसिस्फुली शीज को कर रहे है, 15 साल पहले नैशनल जिग्रफी पर एक डॉक्यमेंटरी आई थी, जहाँ पर कहा गया था कि 10 साल के अंदर, विद गारंटी, वेनिस जो सिटी है इटली के अंदर यह समंदर में सिंक हो जाएगी, डूब जाएगी क्योंकि यह धस रही है, लेकिन उसके बाद में एंजिनियर्स ने मिल कर कुछ चीज़े डिजाइन की, शेहर को जो है नीचे से मजबूत किया गया, कुछ structural changes शेहर के अंदर लाए गए, infrastructure changes के गए और आज जिस documentary के सबसे 10 स साल में शेहर डूब जाना चाहिए था, वो आज अच्छा कासा चल रहा है, और in fact year on year यहाँ पर टूरिश के संक्या बढ़ते जा रही है, यह कहने का मतलब यह है कि इंडिया के अंदर हो या दुनिया में कहीं पर भी, technology इन चीज़ों को इस्तमाल करते हुए जो है, हम कोई अच्छा के अच्छा के अच्छा के अच्छा करें लेकिन 20 बिलिशन से जादा लोग जिस शहर के अंदर रहते हैं, वहाँ पर ऐसा नहीं होने वाला, और इसका जैसे बहुत है बहुत हथ दरकर एक चछेगे बैट जाए, और किसी बीजिस के अंदर कोई भी चीज़ लाने की कंट्रोल ना करें, लेकिन 20 बिलिशन से जादा लोग जिस शहर के अंदर रहते हैं, वहाँ पर ऐसा नहीं होने वाला, और इसका जैसे बहुत हथ तक जो है, चीज़े कंट्रोल भी हो जाएगी, कंक्लूजन में अगर कहें, तो ये बात सच है कि मुंबई और देश के कई पर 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 प्रड़क्ट जो पहले लगते थे, वो कम हो रहे हैं, वह चाए वो चोटा सा पैन क्यों हो ना हो, या फिर कोई बहुत बड़ी आटो मिबील क्यों ना हो, चीज़े जो है, वो धीरी दीरी इनसान कंट्रोल कर रहा है, और बाइ टाइम अगर हम देखे, 40-50 साल बाद में, तो इन चीज़ों को इतना हद तक कंट्रोल का जा सकता है, कि जो 100 सालों का ट्राइम आज बताया गय है, इन जैसे दिक्कतों का आने के लिए, वो 1500-200 सालों तक भी शिफ्ट हो जाया, जिसके वज़स से, अगर हम एक प्राक्टिकल, लॉजिकल, और किस तरीक से इनसान आक्ट करेंगी इस चीज़ को देखते हुए, इस सहाब से चीज़ों को देखे, तो ये एक मैनेज़िब अगले वीडियो में